भिलनी महा तपस्विनी शबरी जाको नाम मतंग मुनी कह कर गए तो है मिलेंगे राम सोने की चडिया माभारती और सत्य सनातन धर्म के सबसे आदर्श पुरुष मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जो वर्शों की तपस्या के बाद रिशिमुनियों को भी नहीं मिलते मगर एक भेलनी शबरी के घर स्वैम चल के आके न सिर्फ दर्शन देते हैं बलकि उस भेलनी के जूठे बेर भी खाते हैं और बाबा तुलसी ने क्या खूब कहा है कि प्रबल प्रीम के पाले पढ़कर प्रभुका नियम बदलते देखा अपना मान भले टल जाए भक्त का मान न टलते देखा भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे हैं भगवान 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 एक थी शबरी भक्तन न्योच्छावर करके तन्मन मतंग मुनी के संग में करती थी प्रभु का कीर्तन मतंग मुनी के संग में करती थी प्रभु का कीर्तन बागों से चुन चुन लाती प्रभु को फूल चड़ाती गंगा के पावन जल से रोज असनान कराती चरण धोके श्री राम का करती चरण धोके श्री राम का करती शर्णा मृत का पान भाव के भूके हैं भगवान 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 धैर ये एक ऐसा प्रसाद है जो इनसान को महान बना देता है मतंग मुनी मा शबरी से कह गए कि शबरी तेरे दरवाजे राम जरूर आएंगे और शबरी ने दस हजार साल तक प्रतिक्षा किया शबरी को देखने वाले न सिर्फ उसे पागल कहते थे बलकि कहते थे ये कौन दिखात कुदी मा नारी ते उत जाती है मूद भरी छिन भी तर बाहर होत छिन सुपसो नहीं बैठत एक खरी यही के तनमे कछुपीर भई ये वियोगिन मान समाही जरी अब जान पड़ी रगुनात के प्रेम की मूरती रूप ये है शबरी मतंग शबरी को बताए बहु भांती समझाए सबर कर कुछ दिन शबरी मिलन के दिन अब आए सबर कर कुछ दिन शबरी मिलने के दिन अब आए राम जी तुम से मिलेंगे मेरी कुटिया में आकर शबरी को धैरे बंधा कर समाधी लिए गुरुवर राम नाम में लिन हो गई गुरु से पाकर ग्यान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान बाव की भूखे हैं भगवान मा शबरी के गुरु महामुनी मतंग बाव जब अपने नश्वर शरीर का त्याग कर रहे थे तब मा शबरी ने उनसे पूछा हे गुरुवर मुझे मेरे राम कहां मिलेंगे इस पर महामुनी मतंग ने शबरी को जवाब दिया कि शबरी अरे दुनिया राम को डूणती है मगर तू तो ऐसी खुशनसीब है कि तेरे दर्वाजे राम स्वैम चल कर आएंगे मा शबरी को अपने गुरु की बातों पर अटूट विश्वास हो गया मा शबरी हर रोज राहों पर फूल विचाती थी चुन चुन कर मीठे बेर चक चक कर इकठा करती थी ठाकि मेरे प्रभुष राम जबाएंगे तो बड़े प्यार से इसका भोग लगाएंगे राहों पर फूल भी बड़ी सावधानी से शबरी मा विचाती थी शबरी मा सोचती थी कि मेरे गुर्वर कहके गए हैं कि मेरे घर मेरे राम ज़रूर आएंगे शबरी मा राहों पर दूर दूर तक खूल विचाती कि प्रभुष राम के पैर में कहीं कोई काटा न चुप जाए राह पे फूल विचाती वो मीठे वेर को लाती मेरे प्रभु राम आएंगे नैनों में सपने सजाती राम से प्रीत लगा के वो निश दिन राम पुकारे उ मरियां बीती जाए रे के अखियां पंत निहारे जर जर हो गई काया फिर भी बसे राम में प्राण भाव के भूखे है भगवान समय समय के साथ बीत ता गया मा शबरी अब बुढ़ी हो गई मा शबरी की उम्र जैसे जैसे बढ़ती गई प्रभुश्री राम के प्रती उसका प्यार और भी ज़्यादा गहरा होता गया मा शबरी जो इस जन्म में तो भीलनी हुई थी मगर अपने पूर्व जन्म में वो एक बहुत बड़े राजा की रानी थी प्रियाग राज जहाँ पर कुम्भ का मेला लगता है एक बार वो अपने राजा के साथ उसी कुम्भ के मेले को देखने पहुँची अपने पूर्व जन्म में भी मा शबरी को प्रभुश्री राम से उतना ही ज़्यादा प्यार था उस वक्त रानी ने अपने पती से ये इक्षा जताई कि मैं बाहर जाकर संत महात्माओं के साथ भजन कीर्टन करूंगी जिस पर उसके राजा पती ने ये कहकर मना कर दिया कि एक महारानी को इस तरह के छोटी लोगों के साथ बैठना शोगा नहीं देता ये बात महारानी के हरदय में चुप गई महारानी ने गंगा के पानी में जाकर अपने प्राण त्याग दिये और इश्वर से कहा हे मेरे प्रभू हे मेरे राम इस जन्म में तो आपने मुझे बहुत खुबसूरत बनाया है अगले जन्म में चाहे मुझे कुरूप बना देना इस जन्म में आपने मुझे उच्चि कुल में जन्म दिया है अगले जन्म में चाहे तुम मुझे भीलनी बना देना मगर हे प्रभु मेरा अगला जन्म जब भी हो मुझे ये सोधाग जरूर देना कि मैं तुम्हारे नाम को जपू मैं तुम्हारा नाम लू मुझे पर कोई बंधन न हो वो राजकुमारी अगले जन्द में माशबरी बनी वही माशबरी जो कुटिया में प्रभु श्री राम की राह देख रही थी वो सुन्दर आसन लगाके स्वक्ष कुटिया को सजाके राह आचल से बुहारे प्रभु का ध्यान लगाके और ना अब तड़ पाओ राम मेरे आभी जाओ दरस बिन शबरी व्याकुल राम मेरे दरस दिखाओ दरस की आस लगी मेरे प्रभु जी पून करो अर्मान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान भाव के भूखे हैं भगवान अजगर करे न चाकरी पंची करे न काम दास मलू का कह गए सब के दाता राम और हम सब के परम पूज्य बाबा तुलसी दास ने राम सरित मानस में भी कहा है राम से बड़ा राम का नाम और यही काम माता शबरी दिन राद कर रही थी बस वो एक ही बात बार बार बोले जा रही थी कि मेरे राम आएंगे मेरे राम आएंगे वो हर वक्त हे राम हे राम बोलती रहती थी प्रभुश्री राम जब अपने भाई लखन के साथ माता सीता की खोज में वन में तर तर भटक रहे थे उनके कानों में ये आवाज खुंजी उन्होंने अपने भाई लखन से कहा प्रिय अनुझ ध्यान से सुनो मेरी एक माता है जो वर्षों से मेरी प्रतिक्षा कर रही है मैं भी अपने माता को देखने के लिए बहुत व्याकुल हो रहा हूँ चलो अनुझ माता शबरी की कुटिया में चलते है प्रभू श्री राम माता शबरी की कुटिया में आते है माता शबरी की नजर जब प्रभू श्री राम के उपर पड़ती है तो माता की आँखों से खुशियों के आँसु धारा प्रवा बहने लगते है माता शबरी रो रो के कहने लगती है मेरे राम आप आगए मेरे राम आप आगए आँसु भरी आँखों से मा शबरी प्रभु श्री राम और वीर लखन को देखे जा रही थी दोनों हाथों को जोड़ कर दोड़े दोड़े मा शबरी ने प्रभू श्री राम के पैर पकड़ लिये और कहने लगी मेरे राम मैं तो दो जन्मों से आपकी प्रतिक्षा कर रहे थी लोग मुझे पागल बुला रहे थे मेरे गुरु देव ने मुझे कहा था किशबरी राम लक्षमण के साथ एक दिन तेरी कुटिया में सरूर आएंगे सरूर आएंगे राम संग लखन को आते देखी प्रभू को मुसकाते प्रभू के पास में आई कुटिया से दोड़ लगाते राम से मिलन हुआ जब तो शबरी सुध बुध खो गई प्रभू के पाव पकड़के भाव में विहवल हो गई प्रभू के पाव पकड़के भाव में विहवल हो गई खुशी के आंसों से पग धोए खुशी के आंसों से पग धोए भक्त न शबरी समान भाव के भूखे हैं भगवान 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 मित्रों मैं रविराज आप सबको आज एक बात बताना चाहूंगा वो बात जो मुझे मेरे गुरुदेव फरीद हसन खान साहब ने बताई है और वो बात ये है कि इश्वर को हमारी जरुवत नहीं है हमें इश्वर की जरुवत है इश्वर हमारे बिना भी पूर्ण है मगर हम इश्वर के बिना हमेशा ही अपूर्ण है हम पैदा तो इनसान के रूप में होते हैं मगर अंत में हमें उसी परमात्मा के पास जाना होता है इसलिए हमें जीवन में हर वो कार्य करना चाहिए जो ईश्वर को पसंद हो और ईश्वर को सिर्फ यही पसंद है कि हम नेक दिल बने दयालू बने और सदैव ही अच्छाई के मार्ग पर चले चाहे कितनी भी कठिनाई क्यों न हो और हमेशा अपने परमात्मा को याद करते रहे चाहे ईश्वर के रूप में जो भी इंसान इश्वर को याद रखता है वो कभी जीवन में किसी का बुरा नहीं कर सकता बुरा करना तो दूर की बात है वो किसी का बुरा सोच भी नहीं सकता है उसका मन हमेशा साफ और शान्त रहता है मन हो गर निर्मल संजै प्रभु जी तोड़े आते प्रसाद की बात करें क्या वो जूठे बेर भिखाते बात है सची लेकिन हम सब इससे है अंजान भाव के भूखे है भगवान भाव नहीं तो कुछ भी नहीं है लाख करो गुणगान भाव के भूखे है भगवान इस कथा के लेखक पंडित संजै तिवारी जी साउंड इन्जीनियर श्रीक एलास्ड इन्रियाल जी मैक्स स्टूडियो दिल्ली संगितकार लवली शर्मा मैं आपका अपना रविराज और भी मिजडिक परिवार की तरप से आप सभी को कोटी-कोटी प्रणाम करता हों किसी भी तुरुटी के लिए हम शमा प्राव की है बलाओ भगत और भगवान की